दोस्तों, वैसे तो कितने ही ऐसे रोग हैं जिनके इलाज के लिए संतरे का प्रयोग औषधि के रूप में किया जाता है। कहा जाता है कि जो व्यक्ति एक संतरा हर रोज खाता है उसे अपने आप ही कई रोगों से छुटकारा मिल जाता है। नमस्कार दोस्तों, आपका अपने YouTube channel ayurved bhaskar में स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको संतरे के कुछ ऐसे प्रयोग बताएंगे जिनसे आप कई भयंकर बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कब्ज की। कब्ज की वजह से हमारे शरीर में कई स्वास्थ्य समस्याएं पैदा हो जाती हैं। इससे पेट में गैस बनती है और शरीर भी कमज़ोर हो जाता है, क्योंकि इससे हमारी पाचन क्रिया जो है वो खराब हो जाती है और हम कोई भी चीज़ खाते हैं वह हमारे शरीर में नहीं लगती, आपका खाया पिया आपके शरीर में नहीं लगता और आप प्रतिदिन कमज़ोर होते चले जाते हैं। लेकिन अगर आप हर रोज़ संतरे के जूस का एक गिलास काला नमक और एक चुटकी काली मिर्च डालकर पीते हैं तो आपकी कब्ज़ और कब्ज़ की वजह से होने वाले सभी रोग ठीक हो जाते हैं और आपकी सेहत भी बनने लगती है। धीरे धीरे आपकी कमजोरी भी दूर हो जाती है। दोस्तों, गर्भवती महिलाओं के लिए संतरा बहुत ही फायदेमंद होता है। जो महिलाएं सुंदर बच्चा चाहती हैं, सुंदर संतान की इच्छा रखती हैं, उनके लिए संतरा एक रामबाण औषधि का कार्य करता है। गर्भवती महिलाओं को सुबह, दोपहर, शाम एक एक संतरे का सेवन जरूर करना चाहिए। इससे गर्भ के दौरान आने वाली छोटी-छोटी समस्याओं से आप छुटकारा पा सकते हैं और बच्चे का विकास भी ठीक ढंग से होता है और आपका बच्चा भी सुंदर पैदा होता है। अगर आप तीनों समय संतरे का सेवन नहीं कर सकते तो कम से कम एक गिलास संतरे के जूस का हर रोज सेवन करें। इससे आपको प्रसव के दौरान यानी कि डिलीवरी के दौरान जो पीड़ा होगी वह कम हो जाती है और आपका बच्चे सुंदर पैदा होता है। दोस्तों, अगर आप कील मुहासों की समस्या से परेशान हैं और आपके चेहरे पर झाइयाँ पड़ गई हैं तो दोस्तों संतरे के छिलके आपकी इस समस्या को समाप्त कर सकते हैं। संतरे के छिलके हमारी त्वचा के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। इसके लिए रात को सोने से पहले संतरे के छिलकों के रस की मालिश कील मुहासों पर और झाइयों पर करने से आपकी यह समस्या मात्र कुछ ही दिनों में ठीक हो सकती है। इसके लगातार करने से आपके चेहरे का रंग भी साफ हो जाएगा और आपके चेहरे की झुर्रियां और झाइयां भी बिल्कुल खत्म होती चली जाएंगी। तो दोस्तों, ये एक अच्छा नुस्खा है, इसका आप इस्तेमाल करके ज़रूर देखें। दोस्तों, आप खाने पीने की किसी भी चीज़ का स्वाद तभी ले सकते हैं जब आपके दांत स्वस्थ हों, लेकिन आजकल के खान पान की वजह से हमारे दांतों में कई समस्याएं पैदा होने लगती हैं। हमारे दांतों में ठंडा गर्म लगने लगता है, मसूड़े फूलने लगते हैं या दांत में दर्द होने लगता है, दांत खोखले हो जाते हैं। और इसी डर की वजह से आप किसी भी चीज़ को खाने से पहले सौ बार सोचते हैं कि कहीं इससे हमारे दांतों में कोई समस्या ना हो जाए। लेकिन संतरे के प्रयोग से आप अपनी इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए संतरे के छिलकों को छाया में सुखा लें और उसमें आठ से दस लौंग डालकर उसे खूब अच्छी तरह से कूटकर पीसकर एक पाउडर उसका बना लें। इसके बाद उसमें थोड़ा सा काला नमक डालकर मिक्स कर लें और इस पाउडर से हर रोज सुबह और रात को सोने से पहले अपने दांतों और अपने मसूड़ों पर इसका मंजन करें।
इसके मात्र 10 दिन के इस्तेमाल से ही आप पायरिया, ठंडा गर्म लगने की समस्या और दांतों के दर्द से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, यह एक बहुत ही अच्छा नुस्खा है, आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। तो दोस्तों, ये थे संतरे से बनाए जाने वाले कुछ घरेलू नुस्खे। इनमें से आप कोई भी नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको शेयर करना ना भूलें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को ज़रूर दबा दें ताकि आने वाले हर नुस्खे की जानकारी आपको घर बैठे मिलती रहे। आपने वीडियो को बड़ी ध्यान से देखा, इसके लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।